हाँ भाई, सीखो ले हो जाओ तगड़े फिर। आ गया टाइम नज़दीक तो अब तगड़े हो जाओ। आज आपको खुशखबरियाँ सुनाएँगे। खुशखबरी चढ़दे पंजाब की, लहंदे पंजाब की, सिर्फ़ और सिर्फ़ खुशखबरियाँ सुनाएँगे। क्योंकि बहुत ज़रूरी है। टेंशन लेने के लिए तो हम वोट दे के चुनते हैं ना, नेता चुनते हैं, वो हमारे को समस्याएँ देते रहते हैं आए दिन। चुनते तो इसलिए हैं, वो समस्याओं का समाधान करेंगे, लेकिन वो आए दिन नई समस्या पैदा कर देते हैं। वो उनका काम है समस्याएँ पैदा करना और हमारा काम है खुश रहना खुश रहना। क्योंकि बोलते हैं ना, सिंह हमेशा चढ़ती कला में रहता है। ये आप सबने सुना होगा, सुना नहीं है, ये होता हकीकत है ये। सिंह हमेशा चढ़ती कला में ही रहता है, ये बात आप याद रखना। और चढ़ता पंजाब और लहंदा पंजाब जब एक साथ कोई काम करे तो उसके तो फिर कहने ही क्या होते हैं। आज आपको खुशखबरियाँ बताएँगे, सुनाएँगे, आप सुन के ना आपका दिल बिल्कुल गार्डन गार्डन होगा। सबसे पहले तो ना मुबारकबाद दो इस बच्चे को।
ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਪੰਜਾਬੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਮੁਕਾਮ ਹਾਸਿਲ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਸ਼੍ਰੀ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਿੰਡ ਕੋਟਲੀ ਸੰਗਰ ਦਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਕਰੈਕਸ਼ਨਲ ਅਫਸਰ ਇਹ ਨਿਯੁਕਤ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸਾਲ 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ਾ ਤੇ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਕੈਨੇਡਾ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਅਹੁਦੇ ਤੇ ਫੈਡਰਲ ਕਰੈਕਸ਼ਨਲ ਅਫਸਰ ਨਿਯੁਕਤ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਸ ਵੀਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਵਧਾਈ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇ ਦਿਓ।
बिल्कुल बहुत बहुत मुबारक हो भाई को, बहुत बहुत मुबारक हो। अपनी मेहनत के दम पर उन्होंने ये मुकाम हासिल किया है। किसी के उससे सिफारिश है, उससे नहीं, सबको पता, वहाँ पे जो भी मिलता मेहनत से मिलता है। आपको ये तो पता है कि भाई तेरह फरवरी की डेट रख दी है किसान आंदोलन की। अभी किसान पंचायतें होंगी, हरियाणा में भी होंगी। और आपको एक चीज़ का और नहीं पता होगा कि झज्जर के अंदर धारा 144 का न्यूज़ में दे रहे थे, धारा 144 लगा दी, किस कारण लगाई है, क्यों लगाई है, ये तो भाई या तो ये जानते हैं या फिर अंधभगत जानते होंगे, हमारे तो समझ में आता नहीं क्यों लगाते हैं, क्या करते हैं। झज्जर में लगाई है, फिर रोहतक में वही पहले वाला काम, भाई रोकना कैसे है, वही पहले वाला काम चलेगा, कैसे रोकना है इनको आगे बढ़ने से, कैसे रोकना। ये तो आपको सुना दी कनाडा की खुशखबरी, अभी पाकिस्तान की खुशखबरी तो बाकी है, वो भी तो सुनोगे, क्योंकि आप सबको पता है शहीद आजम भगत सिंह को शहीद का दर्जा दिलवाने के लिए पाकिस्तान में केस लड़ा जा रहा है, लेकिन यहाँ पर राजनीति की जाती है उनके नाम पर, उनके नाम पर संस्थाएँ बनाई जाती है, उनके नाम पर चंदा लिया जाता है। लेकिन जब बार बारी आती है उनको शहीद का दर्जा दिलवाने की, तब यहाँ पे कोई काम नहीं करता, तब यहाँ पे सब मुँह में बर्फ जमा के और अपने नेता के पीछे पीछे हो लेते हैं। और सच्चाई है ये, इस सच्चाई से मुँह मत मोड़ना, मुँह मत मोड़ना, क्योंकि कहावत तो सुनी है ना आप सबने, सुनी है, बार बार बोलिया भी है, जिसने लाहौर नहीं देखा हाले तो वो जन्मया ही नहीं। और लाहौर की धरती महाराजा रणजीत सिंह की धरती, जिसको कि ननकाना साहिब बाबा नानक की धरती, उस बाबा नानक की धरती के बारे में कोई गलत बोलता है ज़मीन दोनों तरफ वही है, ज़मीन वही है, लोग भी वही है, लोग भी वही हैं, सिर्फ है तो ख़राब ये सरकारें हैं। ये अपने अपने फ़ायदे के लिए जब इनकी कुर्सी खतरे में आती है, पाकिस्तान वाले इंडिया वालों को गाली देने लग जाते हैं, इंडिया वाले पाकिस्तान वालों को। जनता, आम जनता नहीं देती गालियाँ, वो नेता वो नेता उल जुलूल बयान देने शुरू कर देते हैं। या फिर कोई क्रिकेटर क्रिकेटर होते हैं ये जो तुम सटार बोलते हैं जिनको, बाकी सटार तो क्या है, ये कुछ भी नहीं है, अने खाली हैं, ये कुछ नहीं होते, ये ये बस अपनी झूठी पब्लिसिटी के चक्कर में रहते हैं। बोलते हैं, एक ट्विटर पर भी अच्छे फॉलोअर ले रहा था, वो भी अब गुण गाने लग गया, उसका हृदय परिवर्तन हो गया, वो गुलाम नहीं होया किसी का, लेकिन उसका हृदय परिवर्तन हो गया भाई। पहले आपको एक न्यूज़ देते हैं, थोड़ा ध्यान से सुनना भाई। लाहौर में माँ बोली पंजाबी को बनता हक दिलवाने के लिए निकाली जाएगी विशाल रैली, अहमद रजा भाई। सुनो, अब पूरी न्यूज़ सुनना, ये पूरी न्यूज़ सुनना, इसके बाद इसके डिटेलमेंट में आपको बताएंगे। पाकिस्तान में माँ बोली पर्व के मद्देनज़र पंजाबी को बनता हक सम्मान व इंसाफ दिलवाने के लिए विशाल स्तर पर रोष प्रदर्शन किया जाएगा। इसके अलावा 21 फरवरी को, डेट याद रख लेना भाई, कहीं भूल जाओ, 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय माँ बोली पर्व मौके लाहौर की शिमला पहाड़ी स्थित प्रेस क्लब से पंजाब विधानसभा तक विशाल रैली निकाली जाएगी। आज इस संबंध लाहौर के पंजाब हाउस में हुई बैठक दौरान पंजाबी प्रचार संस्था सदर अहमद रजा पंजाबी ने कहा कि पश्चिमी पंजाब को सरकार पश्चिमी पंजाब की सरकार को सुप्रीम कोर्ट के आदेश की पालना करते हुए पंजाब के स्कूलों में नर्सरी कक्षा से ग्रेजुएशन की पढ़ाई तक पंजाबी को विषय के तौर पर लागू करना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। और एक हमारे यहाँ है पंजाब के अंदर, एक पंजाब के अंदर मुख्यमंत्री है, वो हिंदी में भाषण शुरू कर देता है। अहमद रजा साहब, आप तो इतनी मेहनत कर रहे हो, यहाँ पर तो मुख्यमंत्री ऐसा चुन रखा है पंजाब के अंदर, वो क्या करता है, हिंदी में भाषण शुरू कर देता है, हिंदी में ट्वीट शुरू कर देता है। ट्वीट ट्वीट ये खेलते ना, ट्विटर कोई चीज़ है, ट्विटर के ऊपर ट्वीट हिंदी में लिखने शुरू कर देता है, है ना, कमाल का मुख्यमंत्री। वो क्या था, वो पगों में सिर फंसाए हुए था, बड़ा अच्छा बोलता था वो तो, उसका तो बाद में पता लग रहा है भाई वो बोलता ही झूठ है, वो अब बाद में समझ में आ रही है, अब तो ठीक है जो होया सो होया, वो तो हो गया। लेकिन यहाँ पर वो ना बड़ा हिंदी का प्रचार कर रहा है, रेलवे स्टेशनों के नाम हिंदी में लिखे जा रहे पंजाब के अंदर, आपको पता होना चाहिए, अहमद रजा साहब को बता रहे हैं। इसके ऊपर पूरी डिटेलमेंट में कब क्या होगा, पूरा फोटो सहित सब कुछ पूरी डिटेलमेंट आपको बताएंगे। एक दिन स्पेशल इसका वो रखेंगे जो पाकिस्तान के अंदर कर रहे हैं ना माँ बोली पंजाब को बचाने का। वैसे होना तो यहाँ पे चाहिए था, लेकिन हो रहा लाहौर के अंदर, इसलिए बोलते हैं हम इस बात को बार बार भाई, जिसने लाहौर नहीं देखा ले तो वो जन्मया ही नहीं। ऐसे ही नहीं राजधानी थी वो महाराजा रणजीत सिंह की, ऐसे राजधानी नहीं थी, कोई तो विशेषता थी। जैसे यहाँ पे दिल्ली में है ना, कुछ तो विशेषता है दिल्ली में। दिल्ली की चूड़े हिल जाती हैं जब किसान कोई बात बोल देते हैं, दिल्ली की चूड़े हिल जाती है जब जवान कोई बात बोल देता है, जवान हक सच की बात बोल देगा उसी समय पर देशद्रोही हो जाता है। यहाँ पे किसान हक सच की बात बोल देगा उस टाइम पर आतंकवादी आतंकवादी पता नहीं क्या क्या हो जाता है। और एक बात जो आपको बार बार बोल ली थी वो आपके सामने फिर आ गई है वही बात, मना मत करना इस चीज़ को। पंजाब के बगैर आप कोई भी आंदोलन नहीं कर सकते, ये बात आपको लिख के लेनी पड़ेगी। आपको लिख के दे रहे हैं, बिना पंजाब के आप कोई भी बड़ा आंदोलन खड़ा नहीं कर सकते।
क्यों? क्योंकि उनके पास है ना हर एक चीज़ का मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट के हिसाब से चलते हैं वो। अपने वाले नहीं कर सकते भाई इतना लंबा आंदोलन। कदे अपने वाले टीटी बनकर खड़े हो जा कर लिया हम कराएंगे, हम कुछ नहीं कर सकते मेरे भाई। जब तक पंजाब की मदद के बगैर आंदोलन होगा ही नहीं, यह पता सबको है। लेकिन एक चीज़ हम बार बार बोलते हैं, या तो आंदोलन करना मत, अगर अब की बार करना कोई सा नेता उल्टा हटता है या कोई सा नेता समझौता करता है, पहले अपने नेता किसान नेता ने संभाल लो भाई, पाछे देखांगे आंदोलन ने, पाछे देखांगे बीजेपी कांग्रेस जो आओगी बीच में उसने तो पाछे देखा जाएगा। पहले ना अपने किसान नेता ने संभाल लो, टाइम तो इंदौर लिखवा के ले लो, नुके लिख के दो, जो भी फैसला होगा सबके बीच में होगा, बंद कमरे में फैसला नहीं होगा। अगर बंद कमरे में कोई फैसला होगा ना, वो फैसला आपके हक का नहीं होगा, वो फिर समझौता होगा। बंद कमरों में समझौते होते हैं, फैसले होते हैं सबके बीच के अंदर, बीच में होता वो होता फैसला, और बंद कमरों में होता हमेशा समझौता। समझौता फिर होगा। तंग हो गए, तंग होने से अच्छा है कि पहले अपने जितने भी ये बागड़ बिल्ले बने घूम रहे हैं ना, मैं भी नेता और मैं भी नेता, तो उन बागड़ बिल्लों से सीधा सवाल है भाई, पहले लिख के दे दे, कदे तू समझौता करे उड़े जाकर ने, फिर समझौता नहीं। क्योंकि अब पता है ना पिछला एक सा, एक साल दिल्ली बैठे तब कैसे निकाल लिया था, पता होगा ना, पूरा साल निकाल रखा वहाँ पे, पूरा साल। कुछ दिन हमने जेल में निकाल लिए, बाकी तो वहीं निकाल लिए हैं, अपने दिल्ली बॉर्डर पे निकाल लिए ना। लेकिन क्यों अब की बार है ना, क्यों का जवाब पहले लिया जाएगा। किसी नेता को तकलीफ होती है ना, वो पहले ही दूर हो लेना भाई, पहले ही दूर हो जाना। क्यों? क्योंकि अब की बार हम अकेले नहीं आएंगे आपसे मिलने के लिए, ये भी पहले बता रहे हैं, मोटा मोटा इशारा आपको, अपनी टीम के साथ ही मिलेंगे, आपके साथ, टीम के साथ। जो मदद चाहिए ये पूरी मदद करांगे, मदद करने से कोई मना नहीं है, किसी भी किसान नेता को कोई मना नहीं है। जहां पर जो मदद की जरूरी रिक्वायरमेंट होगी ना, वो मदद की जाएगी, लेकिन समझौता नहीं, अब की बार फैसला चाहिए। ये चीज़ पहले ही क्लियर कर रहे हैं, क्योंकि बाद में बहुत से लोग फिर बोलने लग जाते हैं कहाँ गया दीपक फौजी, बोल रहा था ये होगा, पहले ही बता दिया है। नहीं तो हम इस चीज़ से दूर ही ठीक है, फिर दूर ही ठीक है। और जितने अपने साथी होंगे सबको भी यही कहेंगे भाई फिर दूरी ही बना लो, अगर ये लोग समझौता ही करना चाहते हैं तो। ये क्लियर कट है भाई अपना, बिल्कुल। किसानों की कोई बात होगी, चाहे आधी रात को होगी ना, उसको आधी रात को भी लोगों के सामने रखेंगे। ये बात है भाई, ये चीज़ होनी चाहिए, सभी साथियों के सामने रख देंगे। बानवे हज़ार साथी जुड़े हुए हैं, कोई एक दो साथी नहीं है अपने चैनल के ऊपर। और ये जो खुशखबरियाँ हैं, इनको जितना ज़्यादा हो सकता है उतना शेयर करो भाई, जितना शेयर करोगे सभी लोगों तक पहुँच जाएगी, पहुँचेगी। लहंदा पंजाब वो चढ़ता पंजाब, वो पंजाब एक है हमारा, हमारा संयुक्त पंजाब है, हमारा महापंजाब है, हमारा महाराजा रणजीत सिंह वाला पंजाब है। सभी साथियों को राम राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों। Official Deepak Fauji YouTube channel, बात हक और सच की करेंगे, हक सच की बात हम करेंगे। वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की। गज के आखो, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।